पहले मैं आपके सामने 2014 का कट ऑफ एक बार दिखा देता हूँ। 59, 63, 53, भोपाल, बेंगलोर, अजमेर। अजमेर देखिए इतना ज़्यादा कट ऑफ जाता है, लेकिन यहाँ पे 60 मान के चलिए 60 गया था। भुवनेश्वर 73 देखिए ज़्यादा चल गया था। क्यों हो रहा है ऐसा? आपको लगेगा अजमेर का तो हमेशा कट ऑफ जाता है, लेकिन यहाँ भुवनेश्वर में खेला हो गया था, कट ऑफ ज़्यादा बढ़ गया था। देखिए बिलासपुर, चेन्नई, मुंबई और यहाँ देखिए रांची का देखिए 71 चल गया, जबकि अजमेर का इससे भी कम है। तो बहुत ज़्यादा चेंज मिलता है भाई। और हुआ क्या था, छात्रों के साथ उलटफेर, उन्होंने किसी और के सजेशन पे, साइबर कैफे वाले के बात पे इधर उधर अप्लाई कर दिया। और अपना आपको समझना होगा कि आपकी जो क्वालिटी क्या है, आपका क्वालिफिकेशन क्या है, उस वाइज भी आपको बोर्ड चूज करना पड़ेगा। तो ये कट ऑफ मैं सिर्फ आपको रेफरेंस के लिए दिखा रहा हूँ, इसके बाद 2018 का दिखाने वाला हूँ। और वो जब देखेगा आप तो यहाँ थोड़ा सा एक बार आप तिरछी नज़र से देख लें, इसको याद कर लें कि देखिए 60 के लमसम गया, 60 और 70 के आसपास है। अब नीचे जाएंगे तो नीचे भी आप देख सकते हैं, वहाँ पर भी आपको मिल जाएगा। अब आपको थोड़ा 2018 का दिखाता हूँ बोर्ड। ये देखिए 2018 में क्या हो गया था, वहाँ आपका रेंज क्या था, 60 से 70 था। यहाँ का रेंज देखिए आप, आपको देख के लगेगा कि इतना कम और कैसे हो गया। यहाँ देखिए 43, 53 अजमेर, देखिए अजमेर का दूसरा पोस्ट का 40, इलाहाबाद, बेंगलोर 45, 40, 51, 47, 40, 40, 43। क्या हो रहा है भाई, वो 60 70 वाले कहाँ चल गए? देखिए 41, 44 मुंबई, मुजफ्फरपुर देखिए 42, मुजफ्फरपुर का दूसरा पोस्ट 40, देखिए 48, पटना का ज़्यादा चला गया था। देखिए हाईएस्ट तिरुवनंतपुरम जहाँ का कम जाता है 55। बहुत ज़्यादा उलटफेर देखने मिला। और स्टूडेंट क्या होता है कि नॉर्मली कहीं भी अप्लाई कर देते हैं, मतलब उनको लगता है कि तिरुवनंतपुरम का कम जाता है, लेकिन ऐसा नहीं होता, वैकेंसी वाइज अप्लाई करना पड़ता है। और ये भी देखना होता है कि आपने आईटीआई किया है, प्लस टू किया है, तो वो सब क्या होगा उसके बारे में भी समझेंगे। और ये तो देखिए मैकेनिकल का था, मैकेनिकल। अब इलेक्ट्रिकल का दिखाता हूँ। इलेक्ट्रिकल का ये देखिए आप, इलेक्ट्रिकल देखिए अजमेर का देखिए नहीं था, कोलकाता का देखिए 61, मुजफ्फरपुर का 50। इसमें जो है आप ये भी समझिए कि जो मैकेनिकल है ना उनको थोड़ा फायदा मिलने वाला है, इलेक्ट्रिकल वालों का थोड़ा सा कट ऑफ जो है ज़्यादा जाता है। तो क्योंकि मैकेनिकल की सीट ज़्यादा रहती है, फीटर की सीट बहुत ज़्यादा रहती है रेलवे में, उसके बाद इलेक्ट्रिकल और उसके बाद अन्य डिपार्टमेंट। लेकिन कई लोगों को यहाँ पे ये लगेगा कि मैंने जो आईटीआई की है, अभी मैं प्लस टू और डिप्लोमा वाला पे भी आने वाला हूँ, लेकिन पहले आईटीआई के बारे में बता दूँ, एक एक करके सबके बारे में बात होगा। और आईटीआई वालों को ये लगेगा कि मैंने जो है ब्लैक स्मिथ से किया है, मैंने पेंटर से किया है, कोई कोई है कि कुछ अलग ही ब्रांच कर लेते हैं, तो उनको लगता है कि पोस्ट ही नहीं है, मेरा कट ऑफ ज़्यादा चल जाएगा, सीट कम रहता है। तो भाई ये सच्चाई नहीं है, उसके बारे में भी बता रहा हूँ। देख लीजिए अजमेर 48, 47, सिकंदराबाद, मुंबई 53, ये देखिए भुवनेश्वर 50, भोपाल। और ये तो सिर्फ मैं अनरिजर्व के बारे में बता रहा हूँ। और ये पूरा का पूरा डाटा मेरा एक Telegram ग्रुप है Puri Pathsala के नाम से, नीचे मैं ग्रुप का डिस्कशन दे दूंगा, पूरा का पूरा डेटा आपको वहाँ पे मिल जाएगा। जाके ग्रुप ज्वाइन नहीं किए हैं तो अभी जाके वो Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, ये डाटा आपको वहीं मिल जाएगा। देखिए चेन्नई, सिकंदराबाद 41, पटना देख लीजिए, देख लीजिए आपका टफ देख रहे हैं ना कितना कम जा रहा है, 40। देखिए ऐसा क्यों हुआ था। और उसके बाद अभी एक और चीज़ देखिए क्या हुआ, तो रेलवे ने जो अपने नोटिफिकेशन में जो बोला था कि 40% जनरल वालों के लिए क्वालिफाइंग कट ऑफ है, यानी 30 नंबर, और ये देखिए ओबीसी वालों के लिए 22, देखिए इस तरह का निकाला गया था। लेकिन क्या हुआ था कि जब आप सुनिएगा तो ये कितना ज़्यादा अजीब चीज़ हुआ था कि सीबीटी वन जो हुआ था, सीबीटी वन, तो ऐसे कितने लड़के थे जिनका रिजल्ट नहीं हुआ था। लेकिन क्या हुआ था ना कि रेलवे को जितना लड़का का रिक्वायरमेंट था सीबीटी टू के लिए उतना लड़का पूरा पूरा ही नहीं हो पाया। कितना अजीब बात है कि लड़का उतना पूरा ही नहीं हुआ और रेलवे को जो है इसका कट ऑफ फिर से रिवाइज करके कम करना पड़ा। यानी ये जो कट ऑफ है इस पर भी नहीं हो पाया। रेलवे ने पहला कट ऑफ निकाला और फिर से रिवाइज किया। अगर आप किसी 2018 वाले कैंडिडेट को जानते हैं तो उससे जाके ये पूछ सकते हैं। और उससे भी बड़ी बात देखिए, ये second stage, second stage part B, part B क्या है, ये आपका टेक्निकल पेपर होता है, एक टेक्निकल पेपर होता है, जैसे कि आप इलेक्ट्रिकल के हैं, मैकेनिकल के हैं, तो उसका एक पेपर होता है, ये पचहत्तर नंबर का होता है और ये क्वालिफाइंग नेचर होता है। तो इसमें बोला गया थर्टी फाइव परसेंट लाना है ऑल कैटेगरी, और थर्टी फाइव परसेंट जब पचहत्तर का कीजिएगा तो छब्बीस पॉइंट टू फाइव। और आपको एक सच बात बताता हूँ कि इतना कट ऑफ भी लड़के नहीं ला पाए थे और रेलवे इतना ज़्यादा मजबूर हो गई थी कि इससे भी कम कट ऑफ करना पड़ा था। रेलवे के इतिहास में ये आपने कभी नहीं देखा होगा। और इसका कारण क्या था, ऐसा क्यों हुआ था? 2014 में ज़्यादा कट ऑफ था, 2018 में इतना कम हो गया था। और रेलवे ने दो बार, पहला तो सीबीटी वन में कट ऑफ कम किया और दूसरा था कि सीबीटी टू के पार्ट टू में, पार्ट टू में भी लड़के फेल हो जा रहे हैं। कारण क्या रह रहा है, क्योंकि मैक्सिमम लड़के जो है आईटीआई वाले हैं। आईटीआई वाले क्षेत्रों में लगभग क्या होता है, या फिर डिप्लोमा में भी कि कई स्टूडेंट जो है नाम लिखा लेते हैं, वो कॉलेज नहीं जाते, बस डिग्री ले लेते हैं आईटीआई की या फिर डिप्लोमा की। डिप्लोमा वाले तो थोड़ा है भी, क्योंकि डिप्लोमा वाले सिर्फ जो है एएलपी पोस्ट के लिए एलिजिबल है और जो टेक्निकल पोस्ट रहता है टेक्नीशियन का, वो सिर्फ आईटीआई वालों के लिए रिजर्व रहता है। अभी प्लस टू वाले के बारे में आप बोलिएगा तो उसके बारे में भी बताने वाला हूँ कि उनका क्या होता है, उनका कुछ अलग हिसाब है। हालांकि अलग अलग चैनल पे कुछ अलग बताया जा रहा है, लेकिन अभी ये देखिए 2018 में क्या हुआ था ना कि एएलपी की वैकेंसी आई थी सत्ताईस हज़ार, टेक्नीशियन की वैकेंसी आई थी छत्तीस हज़ार, टोटल सीट थी चौंसठ हज़ार, जो कि बहुत ज़्यादा थी। और ये जो टेक्नीशियन है इस पर सिर्फ आईटीआई वाले एलिजिबल हैं, जैसा मैंने बताया कि वो उतना ज़्यादा साउंड नहीं रहते हैं या फिर क्लास कम करते हैं, जिसके कारण इस पर बहुत ज़्यादा कैंडिडेट पार्ट बी में फेल हुए थे। तो यहाँ पे शॉर्टकट करने का मतलब है कि अगर आप आईटीआई से हैं और खासकर मैकेनिकल वाले हैं ना, तब तो आपका बड़ा आराम से हो जाएगा। कितना जाएगा पोस्ट वाइज कटअप वो भी आपको बताता हूँ, हर चीज़ का बता रहा हूँ, डिप्लोमा बीटेक वाले सबका कितना गया था। और और ये देख लीजिए सेकंड स्टेज का रिवाइज्ड कटअप, जो मैंने अभी आपको बोला कि कटअप जो कम किया गया क्योंकि लड़के पूरे ही नहीं हो पाए थे जितना कैंडिडेट चाहिए था रेलवे को, तो रिवाइज्ड कटअप निकाला गया एलपी का। और फिर देखिए अहमदाबाद का कितना हो गया था, तिरपन, अजमेर सिक्सटी एट, इलाहाबाद फिफ्टी नाइन, आप देख सकते हैं आपका बेंगलोर का, भोपाल का सिक्सटी सिक्स, भुवनेश्वर, पूरा का पूरा डाटा मैं उपलब्ध करा दूंगा Telegram ग्रुप में, नीचे लिंक है, जाके आप ज्वाइन कर लीजिएगा। A L P fifty eight, sixty, देखिए चेन्नई का सिक्सटी, गोरखपुर, गुवाहाटी, जम्मू फोर्टी फाइव, कोलकाता देखिए फिफ्टी एट, मालदा फिफ्टी वन, देख रहे हैं मुंबई, देखिए मालदा से ज़्यादा मुंबई का चल गया, लेकिन इस बार पूरा हिसाब अलग है, समझ रहे हैं ना आप, लगभग कोलकाता से के आसपास चल गया है मुंबई का। मुजफ्फरपुर देखिए कितना कम गया है, चालीस, देखिए पटना देखिए, मतलब कुछ कहा नहीं जा रहा है। क्यों नहीं कहा जा रहा? क्योंकि वैकेंसी जो है बोर्ड वाइज चेंज होती है। आप लोग बस क्या होता है कि आंख बंद करके साउथ भर देना है इस टाइप का, या फिर आंख बंद करके सोचते हैं कि यहाँ भर देना है, मुंबई भर देना, मालदा भर देना, ऐसा नहीं होता है मेरे भाई। और इसका जो सही एनालिसिस रहेगा वो मैं आपको प्रोवाइड कराने वाला हूँ कि आपको कहाँ अप्लाई करना है। सिर्फ वैकेंसी से काम नहीं चलेगा, आपका क्वालिफिकेशन क्या है उसके वाइज भी आपको देखना पड़ेगा। साथ ही साथ ओबीसी है या आपके कास्ट कौन सा है, अनरिजर्व है, ओबीसी है, उसके वाइज भी देखना पड़ता है। बहुत सारी बारीकियाँ होती है। देखिए सिक्सटी वन चालीस सिलीगुड़ी का तिरुवनंतपुरम, देखिए किसी ने सोचा था साउथ का है, इतना साउथ में जाके कोई स्टूडेंट अगर भर रहा है सिक्सटी नाइन, देखिए सत्तर के आसपास, सिलीगुड़ी देखिए चालीस है, देखिए इतना ज़्यादा, सिकंदराबाद देख लीजिए सिक्सटी वन, देखिए कितना ज़्यादा। अपना घर छोड़ के कोई बिहार यूपी के लड़के अगर यहाँ भरते हैं या बंगाल वाले भरते हैं, चालीस नंबर में उनको घर के पास जॉब मिल जाएगी। और यहाँ देखिए, हालांकि सिलीगुड़ी वालों का पोस्टिंग थोड़ा असम साइड भी होता है, लेकिन फिर भी तो घर के नज़दीक रहेंगे। यहाँ तिरुवनंतपुरम जाने आने में दो दिन लग जाता है, तीन दिन कभी कभी लग जाता है स्लो ट्रेन से। और यहाँ पर सत्तर नंबर क्या हुआ होगा इनको, कितना अफसोस हुआ होगा। अब आपको दिखाता हूँ इसका कट ऑफ जो पोस्ट, और यहाँ पे ये जो डेटा है आपके सामने, इसके बाद आप समझ पाइएगा कि बीटेक चाहे डिप्लोमा, देखिए बीटेक या डिप्लोमा वाले का सेम क्राइटेरिया रहता है, मतलब सेम कट ऑफ जाता है, क्योंकि वो सिर्फ एएलपी पोस्ट के लिए एलिजिबल रहते हैं। हालांकि एक बात समझिए कि वो टेक्नीशियन पोस्ट के लिए भी एलिजिबल रहते हैं, लेकिन वो ओपन सीट रहती है। ओपन सीट रहने का मतलब है कि प्लस टू में जिसने भी पीसीएम लिया है तो वो सारे वहाँ पे रहते हैं, और जिनका सिर्फ प्लस टू का डिग्री है और पीसीएम है तो वो भी उस सीट पर फाइट करते हैं, एलपी वाले और डिप्लोमा वाले भी फाइट करते हैं और बीटेक वाले भी फाइट करते हैं। यहाँ तक कि आईटीआई वालों को भी मन है तो वो भी उस सीट पर फाइट करते हैं। लेकिन बीटेक, डिप्लोमा और आईटीआई वालों के लिए जो है ये सीट रिजर्व रहता है। खासकर आईटीआई वालों के लिए टेक्नीशियन का सीट रिजर्व रहता है, और ये जो बीटेक का डिप्लोमा वाले हैं इनके लिए एएलपी का सीट रहता है। हालांकि इस पर आईटीआई भी जा सकते हैं, मतलब सबसे ज़्यादा फायदा है आईटीआई। आईटीआई वालों के लिए सारे सीट खुले हुए हैं, बीटेक का डिप्लोमा वालों के लिए सिर्फ एएलपी, और ये जो है प्लस टू वाला जो सीट है वो, और सबसे कम पीसीएम वालों के लिए, उनके लिए सिर्फ ये प्लस टू वाला सीट। इस पर कौन सा आता है तो इस पर सिग्नल मेंटेनर और टेलीकॉम मेंटेनर, बस ये दो पोस्ट आता है। जो कि कैसी रहेगी उस वाइज आपको बोर्ड चूज करना होगा। दूसरा चीज़ ये रहेगा कि आपका क्वालिफिकेशन क्या है, ठीक है, आपने आईटीआई किया, बीटेक किया, तो उस वाइज भी चूज करना होगा। तीसरा है कि आपके कैटेगरी में किस बोर्ड में ज़्यादा वैकेंसी है ये। और चौथा है कि आपको साइबर कैफे वाले के नहीं के भरोसे नहीं रखना है, क्योंकि एक एक नंबर, एक एक नंबर आपको पता होगा कि मुजफ्फरपुर का आपने नाम सुना होगा, मुजफ्फरपुर और मालदा दोनों एम से हैं, लेकिन पंद्रह नंबर तक का डिफरेंस हो गया है एनटीपीसी में मुजफ्फरपुर और मालदा में, ठीक है। तो ये जो है पंद्रह नंबर में आप समझ रहे हैं कितना ज़्यादा कैंडिडेट इधर का उधर हुआ होगा। तो रेलवे में यही सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि आप कोई भी जैसे एसएससी में कुछ भी चूज़ कर लेते हैं तो आपको कहीं ना कहीं हो जाएगा, ये रेलवे में नहीं है, तो आपको बहुत ही ज़्यादा बारीकी से चूज़ करना है और मेहनत अभी से करना है, खासकर ये प्लस टू वालों का, ठीक है। और पांचवा पॉइंट आपको ये है कि आपको जो है अभी से क्या पढ़ना है, सिलेबस समझना है कि सिलेबस वाइज कैसे पढ़ाई करनी है। और पुराना जो पढ़ाई था कि लूसेंट से पढ़ लिया, कि स्पीडी की बुक आती थी, अभी आप पुराने किसी लोको पायलट के पास जाइएगा या किसी टेक्नीशियन के पास जाएगा तो आपको बताएंगे कि स्पीडी पढ़ लो, लूसेंट पढ़ लो, तो ये सब नहीं काम करेगा मेरे भाई। एनटीपीसी में क्या हुआ, ग्रुप डी में क्या हुआ, आप उन लोगों से जाके पूछ लीजिए अगर उन्होंने ग्रुप डी दिया हो तो उनके साथ भी यही हुआ कि उन्होंने लूसेंट पढ़ लिया और स्पीडी पढ़ लिया, लेकिन काम नहीं चला, ग्रुप डी तक नहीं निकला। और आपको एक बात बता दूं कि टेक्नीशियन या फिर एलपी में लेना ग्रुप डी से भी आसान है। कारण क्या है, क्योंकि ग्रुप डी ओपन कैटेगरी है, सभी फाइट कर सकते हैं, प्लस टू वाले जाते हैं, एमबीए एमटेक सब जाते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या हो जाता है, यहाँ पे जिनका पास टेक्निकल डिग्री है सिर्फ और सिर्फ वही जाते हैं, तो एक तरह से रिजर्वेशन हो जाता है, ज़बरदस्त वाला रिजर्वेशन होता है। तो ये मौका आपको हाथ से जाने नहीं देना है, कसम है टेक्नीशियन वालों को ज्वाइन करवा दिया गया। तो ये भी फायदा है कि ये जो टेक्निकल डिग्री है ये सेफ्टी कैटेगरी के अंदर आता है, सेफ्टी कैटेगरी, और सेफ्टी कैटेगरी वालों को जल्दी ज्वाइन करवा दिया जाता है। तो आपका दो हज़ार तेईस का वैकेंसी तो हर हालत में दो हज़ार चौबीस के अंत तक या फिर 2024 तक अंत तक तो रिजल्ट क्लियर करना निश्चित है, मतलब आपको पता चल जाएगा कि आपका हुआ है कि नहीं। तो ये बहुत बड़ी बात है, इसमें पंचवर्षीय योजना नहीं चलता है जैसा नॉन टेक्निकल पोस्ट में चलता है। तो ये सब लेकर ये एक बहुत अच्छा मौका, बहुत अच्छा अवसर आपके सामने आता है और इसे चूकना नहीं है। अब मैं इस पूरी तैयारी में आपके साथ हूँ और आपको श्योर शॉर्ट सिलेक्शन दिलवाने वाला। आप पढ़ने में कमजोर है कोई बात नहीं, कम नंबर आता है कुछ नहीं, ग्रुप डी में नहीं हुआ कोई बात नहीं, एनटीपीसी में नहीं हुआ कोई बात नहीं, इस बार आपका जरूर हो जाएगा। अगर आप प्लस टू किए हैं या फिर आपका आईटीआई भी है या कुछ भी है, अगर आप बीटेक एमटेक या फिर डिप्लोमा वाले ही क्यों ना हो, तो ये नौ मौका जाने मत दीजिएगा। और याद रखिएगा कि एक एएलपी को ना एक स्टेशन मास्टर के बराबर या कभी कभी उससे ज़्यादा ही सैलरी मिलती है। तो ये मत सोचिएगा कि आपको पैसा कम मिल रहा है। और आपको क्या चूज़ करना है एलपी टेक्नीशियन, उसके बारे में भी बात करेंगे और उस पर भी एक अलग वीडियो बना देंगे कि आपको क्या पसंद है। तो आज का वीडियो यहीं तक रहते हैं, इससे ज़्यादा लंबा नहीं करना चाहूँगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आपके पूरी तैयारी में आपके साथ हूँ मैं हर कदम, और Telegram ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, ये पूरा डाटा मैं वहाँ पर आपके लिए उपलब्ध करवा दूंगा। तो वीडियो को यहीं रखता हूँ, फिर आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय।